ओम श्री अनंत कोटी ब्रह्मान नायक राजा अधिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदा अनंद समर सद्गुरू साइनात महराज की जय हे गुरुवर हे सद्गुरू आज श्री साइन सचरित्र का अध्याय संतालीस का पठन होने जा रहा है हे बाबा आपके चरणों में प्रार्थना है कि हम सब भक्त इस पाठ से लभानवित हो सब के चित्र में उत्रे आईए शुरू करते हैं अध्याय संतालीस पुनर जनम, वीर भद्रप्पा और चैन बासप्पा, सर्प वे मेंडक की वार्ता गत अध्याय में बाबा द्वारा बताई गई दो बक्रों के पूर्व जन्नों की वार्ता थी इस अध्याय में कुछ और भी पूर्व जन्नों की स्मितियों का वर्णन किया जाता है ग्यानावतार श्री साई तुमारी मूरती कितनी भव्वे और सुन्दर है हे अंतर्यामिन तुमारे श्री मुख की आभा धन्य है उसका शन मातर भी अवलोकन करने से पूर्व जन्वों के समस्थ दुखों का नाश होकर सुख का द्वार खुल जाता है तुमारी दिश्टी मात्र से ही हमारे कर्म बंधन छिन भिन हो जाते हैं और हमें आनंद की प्राप्ति हो जाती हैं। गंगा में सनान करने से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं। परंतु गंगा माई भी संतों के आगमन की सदेव उत्सुपता पूर्वक रहा देखा करती है कि वे कब पधारें और मुझे अपने चर्ण रज से पावन करें। श्री साई तो संत चूड़ा मड़ी हैं अब उनके द्वारा ही हिर्दे पवित्र बनाने वाली यह कथा सुनो। सर्प और मेंढक श्री साई बावा ने कहा एक दिन प्राते काल आठ बजे जलपान के पश्चात मैं घूमने निकला। चलते चलते मैं एक छोटी सी नदी के किनारे पहुचा, मैं अधिक ठक चुका था, इस कारण वहां बैटकर कुछ विश्राम करने लगा। कुछ देर के पश्चात ही मैंने हाथ पेर धोय और स्नान किया, तब कहीं मेरी ठकावट दूर हुई और मुझे कुछ विश्रान्ती का अनुभम होने लगा। उस इस्थान से एक पगडंडी और बैलगाडी के जाने का मार्ग था, जिसके दोनों और सघन वरक्ष थे, मलय बयार मंद मंद बह रही थी, मैं चिलम भर ही रहा था कि इतने में मेरे कानों में एक मैंडक के बुरी तरह टराने की ध्वनी पड़ी, मैं चक्मक सुलगा ही र और मेरे समीप आकर उसने मुझे प्रणाम किया, और घर पर पधार कर भोजन तथा विश्राम करने का आगरह करने लगा, उसने चिलम सुलगा कर मेरी और पीने के लिए बढ़ाई, मैंडक के टराने की ध्वनी सुनकर वह उसका रहस्य जानने के लिए उत्सुक हो उठा, मै जनम में भोगना पड़ता है, अतहा अब उसका चिलाना व्यर्थ है, एक कश लेकर उसने चिलम मेरी और बढ़ाई, थोड़ा देखूं तो आखिर बात क्या है, ऐसा कहकर वह उदर जाने लगा, मैंने उसे बतलाया कि एक बड़े सांप ने एक मेंडक को मुँ में दबा लि दिखा कि सचमुच एक बड़े सर्प ने एक बड़े मेंडक को मुँ में दबा रखा है, उसने वापस आकर मुझे बताया कि लगबग घडी दो घडी में ही सांप मेंडक को निगल जाएगा, मैंने कहा नहीं, यह कभी नहीं हो सकता, मैं उसका सरक्षक पिता हूँ, और इस समय यहां उपस्तित हूँ, फिर सर्प की क्या सामर्ते है कि मेंडक को निगल जाए, क्या मैं वियर्थी यहां बैठा हूँ, देखो मैं अभी उसकी किस प्रकार रक्षा करता हूँ, दुबारा चलम पीने के पिश्चात, हम लोग उस इस्थान पर गए, आगंतुक डरने ल कि अरे वीर बदरप्पा, क्या तुमारे शत्रु को पर्याप्त फल नहीं मिल चुका है, जो उसे मेंडक की और तुमें यह सर्प की योनी प्राप्त हूई है, अरे अब तो अपना वेमनस से छोड़ो, यह बड़ी लज्जा जनक बात है, अब तो इस इर्षा को त्यागो और शांती से रहो। मैं उसके साथ उसी व्रक्ष के नीचे लोट आया और धुम्रपान करने के पश्चाथ उसे इसका रहस्य सुनने लगा। पूजन की व्यवस्था कर मंदिर के निर्मान की योजनाएं तयार की गई, एक धनाड्य वेक्ति को कोशाक धक्ष निउक्त कर उसको समस्त कारे की देख बाल का भार सौप दिया गया। उसको कारे व्यायादी का यतोचित विवरन रखकर इमानदारी से सब कारे करना था, सेट तो एक उच्च कोटी का कंजूस था। उसने मरम्मत में अत्यंत अल्प राशी व्याय की, इस कारण मंदिर का जीरनो द्वार भी उसी अनुपात में हुआ। उसने सब राशी व्याय कर दी तता कुछ अंच स्वयम हड़प लिया और उसने अपनी गाट से एक पाई भी व्याय ना की। उसकी वानी अधिक रसीली थी, इसलिए उसने लोगों को किसी प्रकार समझा बुझा लिया और कार्य पूर्ववत ही अधूरा रह गया। लोग फिर संगठित होकर उसके पास जाकर कहने लगे सेट साहिब करपया कार्य शिग्र पूर्ण कीजिए, आपके प्रितन के अभा में यह कार्य पूर्ण होना कदापी संभव नहीं। आता है, आप पुने योजना बनाएए, हम और भी चंदा आपको वसूल करके देंगे। लोगों ने पुने चंदा एकत्रित कर सेट को दिया, उसने रुपए तो ले लिया, परंतु पूर्वरत ही शान्त बैठा रहा। कुछ दिनों के पश्चाद उसकी इस्तरी को भवान शंकर ने स्वपन दिया कि उठो और मंदिर पर कलश चड़ाओ, जो कुछ भी तुम इस कारे में व्याय करोगी, मैं उसका सोगुना तुमें अधिक दूँगा। उसने ये स्वपन अपने पती को सुना दिया, सेट विश्वास किया जा सकता है, यदि ऐसा होता, तुम महादे मेरे समक्षी प्रगट होकर ये बात मुझसे कह देते, मैं क्या तुम से अधिक दूर था, ये स्वपन शुपदायक नहीं, ये तो पती-पत्नी के समंद बिगाड़ने वाला है, इसलिए तुम बिलकुल शांत र दिये गए एक तुछ तामे का सिक्का भी सहर्ष स्विकार कर लेते हैं, महादेव ने पुना सेटानी को स्वपन में कह दिया कि तुम अपने पती की विर्थ क्यों बातों और उसके पास संचित धन की और ध्यान ना दो और ना उन से मंदिर बनवाने के लिए आग्रही करो, मैं तो तुमारे प्रेम और भक्ती का ही भूखा हूँ, जो कुछ भी तुमारे व्याय करने की इच्छा हो, सो अपने पास से करो, उसने अपने पती से विचार विनेमय करके अपने पिता से प्राप्त आभूशनों को विक्रह करने का निश्चे किया। समस्त आभूशन स्वयम खरीद डाले और एक बंजर भूमी का भाग मंदिर के निमित लगा दिया जिसे उसकी पत्नी ने भी चुपचाप स्विकार कर लिया सेट ने जो भूमी दी वह उसकी स्वयम की ना थी वरन एक निर्धन स्थ्री दुबकी की थी जो इसके यहां 200 रुपे में गिरिवी रखी हुई थी दीर्ग काल तक वहरन चुका कर उसे वापस ना ले सकी इसलिए उस धूर्त करपण ने अपनी इस्थ्री दुबकी और भगवान को धोका दे दिया भूमी पत्रिली होने के कारण उसमें उत्तम रितु में भी कोई पैदावार ना होती थी इस प्रकार यह लेन दिन समाप्त हुआ भूमी उस मंदिर के पुजारी को दे दी गई जो उसे पाकर बहुत प्रसन हुआ कुछ समय के पश्चात एक विचित्र घटना हुई एक दिन बहुत जोरों से जंजावत आया और अती वरिष्टी हुई उस करण के घर पर बिजली गिरी और फलसरूप पती-पत्नी दोनों की मृत्यू हो गई दुबकी ने भी अंतिमश्वास छोड़ दी अगले जनम में वैक करण मतुरा के एक ब्रामण कुल में उत्पन हुआ और उसका नाम वीर भद्रप्पा रखा गया उसकी धर्म पत्नी उस मंदिर के पुजारी के घर कन्या होकर उत्पन हुई और उसका नाम गौरी रखा गया दुग की पुरुष बनकर मंदिर के गुरव सेवक बंश में पैदा हुई और उसका नाम चैन बसपा रखा गया पुजारी मेरा मित्र था और बहुदा मेरे पास आता जाता वारता लाप करता और मेरे साथ चिलम पिया करता था उसकी पुत्री गौरी भी मेरी भक्त थी भे दिनों दिन सयानी होती जा रहे थी जिससे उसका पिता भी उसके हाथ पीले करने की चिंता में रहता था मैंने उससे कहा कि चिंता की कोई अवशक्ता नहीं वर स्वयम तुमारे घर लड़की की खोज में आ जाएगा पन हो गया पहले तो वह मेरा भक्त था किन्तु अब वह कृतग्न बन गया उस नूतन जन में भी उसकी धन त्रिशना नश्ट ना होई उसने मुझसे कोई उद्योग धंदा सुजाने को कहा क्योंकि इस समय वह विवाविक जीवन व्यतीत कर रहा था तबी एक विचित्र घटना हुई अचानक ही प्रतेक वस्तों के भाव उँचे चड़ गए गौरी के भाग्ये से जमीन की मांग अधिक होने लगी और समस्त भूमी एक लाख रुपियों में आबुशनों के मुल्य से सो गुना अधिक मुल्य में बिक गई ऐसा निर्ने हुआ कि 50,000 रुपे नगद और 2,000 रुपे प्रतीवर्ष किष्ट पर चुकता कर दिये जाएंगे सबको यह लेन देन स्विकार था परंतु धन में हिस्से के कारण उनमें परस पर विवाद होने लगा वे परामर्ष लेने मेरे पास आये और मैंने कहा कि यह भूमी तो भगवान की है जो पुजारी को सौपी गई थी इसकी स्वामिनी गौरी ही है और एक पैसा भी उसकी इच्छा के विरुद्ध खर्च करना उचित नहीं तथा उसके पती का इस पर कोई अधिकार नहीं है मेरे निर्णे को सुनकर वीर भद्रपा मुझसे क्रोधिद होकर कहने लगा कि तुम गौरी को फुसला कर उसका धन हड़पना चाहते हो इन शब्दों को सुनकर मैं भगवत नाम लेकर चुप बैठ गया और वीर भद्रपा ने अपनी इस्त्री को पीटा भी गौरी ने दोपहर के समय आकर मुझसे कहा कि आप उन लोगों के कहने का बुरा ना मने मैं तो आपकी लड़की हूँ मुझ पर कृपा दिष्टी ही रखें वह इस प्रकार मेरी शरण में आई तो मैंने उसे वचन दे दिया कि मैं साथ सुमंदर पार भी तुमारी रक्षा क करूंगा तब उस रात्री को गौरी को एक दिष्टांत हुआ महादेव ने आकर कहा कि यह सब संपत्ति तुमारी ही है और इसमें से किसी को भी कुछ ना दो चैन बसाप्पा कि सला से कुछ राशी मंदिर के कारे के लिए खर्च करो यदि और किसी भी कारे में तुमें खर् सला विदी मैंने उससे कहा कि मूलधन तो तुम स्वयम ले लो और ब्याज की आदी रकम चैन बसाप्पा को दे दो वीरभद्र का इससे कोई संबंद नहीं है जब मैं ये बात कर ही रहा था वीरभद्र और चैन बसाप्पा दोनों ही यहां जगडते वे आये मैंने दोनों क को शांत करने का प्रयत्न किया तथा गौरी गौरी को हुआस महादे को सपन भी सुनाया वीरभद्र क्रोध से उन्मत हो गया और चैन बसाप्पा को टुकडे टुकडे कर मार डालने की धमकी दिने लगा चैन बसाप्पा बड़ा डरपोग था वह मेरे पैर पकड़कर रक् चैन बसाप्पा की पुकार सुनकर और मैं अपने पूर्वचन की स्मृति करके यहां आया और इस तरह से उसकी रक्षा कर मैंने अपने वचन पूर्ण किये संकट के समय भगवान दोड़कर अपने भक्त के पास आ जाते हैं उसने मुझे यहां भेज कर चैन बसाप्पा की रक्षा कराई यह सब इश्वर्य लिला ही है शिक्षा इस कथा की यही शिक्षा है कि जो जैसा बोता है वैसा ही काटता है जब तक की भोग पूर्ण नहीं होता पिछला रण और अन्य लोगों के साथ लेन देन का व्यवार जब तक पूर्ण नहीं होता तब तक छुटकार भी संभव नहीं है धन त्रिश्णा मुनुश्य का पतन कर देती है और अंत में इससे ही वह विनाश को प्राप्त होता है श्री सद्गुरु साइनाथ परनमस्तु शुबंभमतु ओम साइराम